अजीब सा सवाल बोल सकते हो आप, बट मेरे माइंड में सडनली आया, भगवान के इतने सारे रूप क्यों होते हैं, एक ही क्यों नहीं है?
अ, एक बार एक आदमी था, भगवान में नहीं मानता था, वो सत्संग में बैठा था। तो वो खड़ा होके बोला, भगवान भगवान कोई नहीं होता, क्योंकि भगवान होता तो सबको एक जैसा दिखता। उसने सबको कहा सब आंख बंद करो, सबने आंख बंद की। उसने कहा सोचो एप्पल सेब, तो सबने सोचा। उसने कहा क्या दिखा? बोले गोल गोल रेड कलर का। उसने कहा घोड़ा, क्या दिखा? सबने बताया चार पैर पूंछ। हाथी, तो सबने देखा, क्या दिखा? सूंड दांत। उसने कहा भगवान, तो पूछा क्या दिखा? किसी ने कहा हमको मुरली वाला दिखा, किसी ने कहा हमको धनुष वाला दिखा, किसी को त्रिशूल वाला दिखा।
हम्म।
तो उसने कहा देखो अगर भगवान होता तो सबको एक दिखता। वहीं कोई एक समझदार आदमी बैठा था, उसने कहा चलो मैं भी ये ट्राई करता हूँ जो तूने किया है। सबको कहा आँख बंद करो, सोचो सेब, सबने सोचा, घोड़ा सबने सोचा, हाथी सबने सोचा। फिर उसने कहा अपने अपने पिता को सोचो, तो सबने अपने अपने पिता को सोचा। उसने कहा क्या दिखा? कोई बोला हमको एकदम गोरा चिट्टा दिखा जिसके पिता गोरे थे, किसी को एकदम काला दिखा, किसी को एक हाथ वाला जिसके पिता के हाथ नहीं उसको एक हाथ वाला, किसी की आंख नहीं तो एक आंख वाला। तब उस आदमी ने कहा कि जब सबके पिता का रूप अलग-अलग हो सकता है तो जगत के पिता का अलग रूप क्यों नहीं हो सकता? कोई उसको राम रूप में भजे, कोई कृष्ण रूप में, जिसकी जैसी भावना है, जिसको जिसमें ज़्यादा रुचि है। अब मुझे आ, मधुर भाव, मतलब माधुर्य इसको कहते हैं, प्रेम भाव, उसमें मेरा ज़्यादा इंटरेस्ट है, इसलिए मुझे कृष्ण भगवान प्रिय लगते, अपने जैसे लगते। किसी को थोड़ा सा रौद्र रूप अच्छा लगता है तो महादेव को भजेगा, किसी को मर्यादा अच्छी लगती है तो राम जी को भजेगा। तो ये तो भगवान ने हमारे लिए बड़ा इजी कर दिया, सुलभ हमारे लिए कर दिया कि जिसको जैसी रुचि हो, सबके पिता अलग-अलग रूप अलग-अलग नाम के हो सकते, पर है तो पिता ही, है तो जगत पिता ही।
हम्म।
वो दूसरा भगवान युग के अनुसार भी अलग-अलग अवतार लेते हैं। जैसे एक टाइम था जब मर्यादा की ज़रूरत थी तो मर्यादित होकर के आए। जब द्वापर में उनको लगा कि नहीं अब मर्यादा नहीं, अब तो खुलेआम लीला करेंगे बस, अब कोई मर्यादा नहीं, तो कृष्ण बन के आ गए।
हम्म।
तो युग के धर्म के अनुसार जब जैसे समय में जिसकी आवश्यकता होती है भगवान वैसा रूप धारण करते हैं। तो सीधी सी बात है, जिसको जिसमें रुचि, जिसको जैसे अपने पिता भाते हो वो उस रूप में भगवान को भजे।
<laughs> रुचि, ओके। हम्म। ओके।